Hello guys, welcome back to my new vlog. So guys, आज मैं एक न्यू सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ जो कि है मेरी केदारनाथ बद्रीनाथ ट्रिप की। और उसके लिए सबसे पहले गाइस मैं अपने घर से निकल चुकी हूँ और मैं पहुँच चुकी हूँ न्यू दिल्ली। वहाँ पर मैं नाइट में पहुँची थी, कल नाइट में पहुँची थी, इसलिए मैंने नाइट में स्टे किया था।
गाइस केदारनाथ बद्रीनाथ जाने के लिए मेरे को सबसे पहले हरिद्वार पहुंचना होगा। सो गाइस चलिए अभी करती हूँ मैं अपने होटल से चेकआउट, ले लेती हूँ अपना सामान जल्दी जल्दी, थोड़ा बहुत पड़ा हुआ है, बाकी तो मैं सब पैक कर चुकी हूँ बैग में। और अभी सामान उठा के निकलते हैं होटल से और पहुँचते हैं बस स्टॉप। वहाँ से देखते हैं क्या मिलता है, शेयरिंग कैब मिल जाए तो ज़्यादा सही होगा। चलती है चलते हैं, निकलती हूँ होटल से।
सो गाइस फाइनली मेरे को शेयरिंग कैब मिल चुकी है। और गाइस अगर मैं इस शेयरिंग कैब के किराए की बात करूं तो गाइस इसका किराया मेरे को फाइव हंड्रेड रुपीज़ पड़ा हुआ है। गाइस इस शेयरिंग कैब में टोटल सेवन लोग हैं, मतलब मेरे अलावा छः और लोग भी हैं और प्रति व्यक्ति पाँच सौ रुपये पड़ा हुआ है हम लोगों को। मतलब सेवन लोग थे तो थर्टी फाइव हंड्रेड में हम लोगों ने ये बुक कर ली। और भी लोग खड़े हुए थे आसपास तो हम लोगों ने ये बुक कर ली। और अभी हम निकल पड़े हैं हरिद्वार की साइड। गाइस अभी हम चल रहे हैं Meerut expressway.
So guys मैं अभी चल रही हूँ दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस वे पर, जिसके माध्यम से गाइस हम कम समय में ज़्यादा दूरी कवर कर सकते हैं। बट मेरे साथ ऐसा नहीं होने वाला है। रीज़न रीज़न ये है कि ये जो कैब वाले भैया हैं, इनका कहना है कि हम अपर गंगा कैनल होते हुए जाएंगे। तो अभी देखते हैं ये न्यू रूट कौन सा है। मतलब मैं आज तक इस रूट से गई नहीं हूँ, आज फर्स्ट टाइम है जो मैं इस रूट से जा रही हूँ। बाकी अभी मैं दिल्ली से ऑलमोस्ट बीस किलोमीटर आ चुकी हूँ, निकल चुकी हूँ गाइस। और
और गाइस अभी कुछ देर में हम मेरठ एक्सप्रेसवे को छोड़ देंगे और अपर गंगा वाले रास्ते पर में भी पहुंच जाएंगे। यहाँ पर काम चल रहा है। वाह, इतनी बड़ी बड़ी मशीन है।
इस वजह से ट्रैफिक भी लगा हुआ है और ये रोड भी चेंज हो चुका है। तो मेरठ एक्सप्रेसवे को हम छोड़ चुके हैं गाइस। और ये देखिए अब हम पहुंच चुके हैं अपर गंगा कनल वाले रास्ते पर।
सो गाइस, इस रूट पर आपको ज़्यादा भीड़ भाड़ देखने को नहीं मिलेगा और ना ही कोई ट्रैफिक मिलेगा जिसमें आपको घंटों लाइन में खड़ा होना पड़े, जिसकी वजह से आप लेट हो जाओ। तो गाइस मे भी इस रास्ते पर मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, because अभी से ऐसा दिखाई दे रहा है एकदम खाली रोड है, बस कुछ ही गाड़ियाँ आ जा रही हैं इधर उधर, तो यही मान सकते हैं कि ट्रैफिक नहीं है। हरिद्वार यहाँ से बचा हुआ है एक सौ चार किलोमीटर, रुड़की चौहत्तर किलोमीटर, मतलब ऑलमोस्ट हम लोग दो घंटे में पहुँच जाएंगे। तो गाइस धीरे धीरे चलती है मेरे साथ, बाकी मैं तो चल ही रही हूँ। गाइस ये देखिए, वाओ कितना खूबसूरत डैम है। ये जो बड़ी वाली गंगा नहर है ना, उसमें से इसका पानी आ रहा है, मतलब अब यहाँ से और छोटी छोटी नहरें बन के जाएंगी। तो गाइस बाकी सुंदर बहुत है ये, आप देख सकते हो पानी कितना वाइट लग रहा है एकदम से। चलिए चलते हैं, अब आगे बढ़ते हैं अपने रास्ते। प्लीज़ गाइस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। So guys please subscribe here.
Guys मैं जब कैब में बैठी थी ना, तब मेरे को ऐसा लग रहा था कि पता नहीं है पर गंगा वाला रोड कैसा होगा, मतलब कैसा लगेगा उस पर, बट ये तो रोड बहुत ही सुंदर है। और road
so guys finally अभी हम पहुंच चुके हैं रुड़की। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है हम रुके हुए हैं अभी रुड़की में और अभी हम यहाँ देख रहे हैं आसपास कहीं खाना, तो कोई रेस्टोरेंट मिलता है, हम खाना खाते हैं, उसके बाद फिर दोबारा से निकलते हैं। चलिए। सो गाइस अभी खाना हो गया है और अभी निकलते हैं हरिद्वार के लिए फिर से, और आने वाले एक घंटे में पहुंचने वाली हूँ मैं हरिद्वार। और गाइस थक चुकी हूँ काफ़ी, अभी जाके होटल देखती हूँ और फिर उसके बाद जाती हूँ माँ गंगा के दर्शन करने। और नहीं है, देखते हैं।
सो गाइस, अगर आप अपने घर से या अपनी सामान में कुछ भूल गए हो लाना तो आप रुड़की से अपनी शॉपिंग कंटिन्यू कर सकते हो और अपनी सारी शॉपिंग कर सकते हो। रुड़की में गाइस आपको आपकी ज़रूरत का सारा सामान मिल जाएगा, because यहाँ पर बहुत अच्छी मार्केट है और रीजनेबल प्राइस में भी आपको सामान मिल जाएगा। और गाइस इसी के साथ मैं पहुँच चुकी हूँ अब कहाँ, हरिद्वार। बस कुछ ही दूरी पर हरिद्वार है। अप्रॉक्स बीस मिनट में मैं हरिद्वार पहुंच जाऊंगी और विजिट करूंगी अपने होटल में। वैसे गाइस मैंने होटल तो नहीं लिया है, मैंने ऑनलाइन आश्रम बुक की है जिसकी कॉस्ट मुझे काफ़ी रीजनेबल मिली। मतलब फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मेरे को वन रूम मिल गया था और होटल काफ़ी अच्छा दिख रहा था फ़ोटो में। अब विजिट करने पे पता चलेगा कैसा है। बाकी चलते हैं, चलिए। गाइस आपको ये सामने दिख रहा होगा, ये है बाबा रामदेव की यूनिवर्सिटी। बाबा रामदेव सभी जानते हैं बाबा रामदेव को, तो मैं वही बता रही हूँ कि बाबा रामदेव की जो यूनिवर्सिटी है वो है गाइस हरिद्वार में। आपको मेरे सामने दिखाई दे रही होगी कितनी बड़ी है। और इसी के साथ मैं पहुँच चुकी हूँ अब हरिद्वार और बस कुछ ही टाइम में अपने होटल पहुंचने वाली हूँ। और होटल में फ्रेशन अप होने के बाद, बैग वगैरह रखने के बाद फिर चलते हैं माँ गंगे के दर्शन करने, मतलब हर की पौड़ी चलते हैं। शाम का टाइम होने वाला है, बज गए हैं शाम के चार और कुछ छः बज के बीस मिनट पे आरती होती है, तो कोशिश करते हैं आरती के टाइम तक पहुंचने की। वैसे मैं ऑलमोस्ट पहुंचने वाली हूँ। गंगा मैया की जय। और गंगा मैया की जय बोलते हुए पहुंच चुके हैं हरिद्वार। बस अब कुछ ही देर में उतरती हूँ अपनी कैब से और पहुंचती हूँ होटल। गाइस फाइनली मैं पहुंच चुकी हूँ अपने होटल, मतलब अपने आश्रम पहुंच चुकी हूँ। तो गाइस ये देखिए, ये है मेरा आश्रम जो कि काफ़ी बड़ा है। अभी मैं आपके इसके रूम्स दिखाने वाली हूँ जो कि ए सी और नॉन ए सी दोनों हैं। अगर आप ए सी रूम लेते हो गाइस तो उसका चार्ज है सेवन हंड्रेड रुपये और अगर आप नॉन ए सी रूम लेते हो तो उसका चार्ज है गाइस फाइव हंड्रेड रुपये। तो सर्दी काफ़ी थी और गर्मी बिल्कुल भी नहीं लग रही थी, बारिश का मौसम था, तो मैंने जो रूम लिया था वो लिया था नॉन ए सी रूम। और इसके बाथरूम भी आपको नेट एंड क्लीन मिलने वाले हैं, जैसा कि आप देख सकते हो। साफ़ सफाई का खास ख्याल रखा है। बाकी मेरे को तो पसंद आया। बाकी अगर आप लोगों को लेना हो तो मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर नंबर अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी और वहाँ से आप इसको बुक कर सकते हो। और गाइस इसका जो डिस्टेंस है वो हर की पौड़ी से दो किलोमीटर के अप्रोक्स होगा। बाकी मेरे को काफ़ी ठीक लगा क्योंकि यहाँ शांति का माहौल था, एकदम शांत वातावरण था और कोई ज़्यादा चहल पहल नहीं थी और डिस्टर्बेंस भी नहीं था, इसलिए मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। मैं टू डेज़ यहाँ पे रही थी हरिद्वार में और मैं टू डेज़ ही इसी आश्रम में रही थी। सो गाइस अभी चलती हूँ मैं बाहर निकल के और इस वीडियो को मैं गाइस यहीं पे एंड करती हूँ। मेरी नेक्स्ट वीडियो कल आएगी जो कि होगी हर की पौड़ी एंड मनसा देवी टेम्पल की। तो गाइस वीडियो को वॉच करते रहिए and like share and subscribe भी कर देना। Thank you.